यदि आप अपने प्यार को हासिल करना चाहते हैं चाहते हैं कि अपने प्यार को अपने मुट्ठी में कर ले, अपने वश में कर ले, तो सिर्फ एक छोटे से सादे कागज़ के ऊपर में उस प्यार का नाम, उस लड़की का नाम लिख करके इसको जला दीजिए। जलाने से पहले इस पे एक छोटा सा मंत्र लिखना होगा। वो कौन सा मंत्र है इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। यह इतना चमत्कारी vashikaran mantra है कि गलती से भी मजाक में यदि इस मंत्र को लिख करके, अपने प्यार का नाम लिख करके इसको जलाइएगा तो आपका प्यार आपके लिए तड़पना शुरू कर देगा, आपके लिए बेचैन होना शुरू कर देगा। मेरे प्यार पर भक्तों, किसी भी लड़की को अपने प्यार में दीवानी बनाना हो या किसी भी पुरुष को पल भर में अपने वश में करना हो, दीवाना बनाना हो, वो भी हमेशा हमेशा के लिए, तो सिर्फ एक छोटे से सादे कागज़ के ऊपर में उस प्यार का नाम लिख दीजिएगा। क्या करना है, उस लड़की का नाम, उस प्यार का नाम लिख देना है और पीछे में पलट करके एक छोटा सा मंत्र का प्रयोग करना है, मंत्र को लिखना है। मंत्र को कैसे लिखना है मैं पूरा इस वीडियो में बताऊंगा, समझाऊंगा। मेरे प्यार प्यार भक्तों, मेरा वादा है आपसे, जैसे ही इतना आप कीजिएगा और इस कागज़ को आप यहाँ पे जलाइएगा, आपका प्यार जहाँ पे भी होगा आपके लिए तड़पना शुरू कर देगा। दूर बैठे ही आप अपने प्यार को अपने पास बुला सकते हैं, उसके दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि गुरुजी हमारा जो प्यार है हमारे पास नहीं रहता है, वो दूर रहता है। यानी कि मानिए कि आप यहाँ पे हैं तो आपका प्यार कहीं और है, रिलेशन में है या कहीं दूर शहर में है। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि गुरुजी हम जिससे प्यार करते हैं, जिस लड़की को चाहते हैं, वो लड़की हमको नहीं चाहती है, वो हमसे नफरत करती है, किसी और से प्यार करती है वो। तो कुछ ऐसा vashikaran totke हमें बताइए कि वो लड़की हमको चाहने लगे उसको छोड़ करके। मेरे प्यार पर भक्तों, बस कागज़ पे आपको उस लड़की का, उस प्यार का नाम लिखना है और पीछे में एक छोटा सा मंत्र लिखना है, इसको जलाना है, बस कुछ नहीं करना है। आपका प्यार खुद ब खुद चलकर आपके पास आएगा, आपका प्यार खुद ब खुद आपके पास फ़ोन करेगा, आपसे बातें करेगा। इस vashikaran totke से आप वर्षों पुराने रूठे हुए प्यार, खोए हुए प्यार को पा सकते हैं। यह चमत्कारी vashikaran totke है। कैसे करना है आइए बताते हैं। उसके पहले आपसे छोटा सा विनती है, रिक्वेस्ट है, प्लीज़ यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने उड़ाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यार पर भक्तों, आज मैं इस वीडियो में vashikaran का एक ऐसा विधि बताऊंगा, vashikaran का एक ऐसा मंत्र बताऊंगा जिसके प्रयोग से आपका प्यार खुद ब खुद आपसे बात करने लगेगा, आपको चाहने लगेगा, आपसे प्यार करने लगेगा। मेरे प्यार पर भक्तों, इस मंत्र का प्रयोग जिसने भी किया है उसका प्यार अब तक मिल चुका है। वो अपने अपने प्यार को पाकर खुश है। गलती से भी इस मंत्र को प्यार के नाम के साथ में लिख करके यदि आप इसको जलाते हैं तो आपका प्यार आपको चाहने लगेगा।
आपसे प्यार करने लगेगा। मेरा वादा है आपसे, बस आपको करने की देरी है। उसके पहले मैं आपसे एक विनती करूंगा कि vashikaran को करने से पहले vashikaran को समझना जरूरी है कि vashikaran को कैसे करना है। उसके लिए वीडियो को पूरा देखना होगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, भगा कर नहीं देखिएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। आइए शुरू करते हैं कि कैसे इस vashikaran टोटका को करना है ताकि आपका प्यार खुद आपसे बात करे, आपसे प्यार करे। देखिएगा, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ध्यान से देखिएगा। एक सादे कागज़ का टुकड़ा चाहिए, ठीक है ना। हो सके तो आप एक भोजपत्र कागज़ ले लीजिएगा, छोटा सा चाहिए। देखिएगा कितना छोटा सा, इतना ही छोटा सा लेना है। सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, जिस भी लड़की को अपने प्यार में तड़पाना चाहते हैं, दीवानी बनाना चाहते हैं, उस लड़की का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा कागज़ के ऊपर, ठीक है ना। उसके बाद में यहाँ पे ठीक ऊपर में एक इस प्रकार से त्रिभुज बनाइएगा, थ्री लाइन वाला त्रिभुज बनाइएगा और इसमें आपको क्या करना है, ओम लिखना है। ध्यान से देखिएगा, ओम लिखे हुए हैं। इसी प्रकार से ठीक इसके नीचे आपको क्या करना है, एक त्रिभुज बनाना है और इसमें ओम लिखना है, ठीक है ना। उसके बाद में आपको कुछ नहीं करना है। ध्यान देना है कि यहाँ पे प्यार का नाम होना चाहिए बीच में, इस त्रिभुज और इस त्रिभुज, इस ओम, इस ओम के बीच में अपने प्यार का नाम होना चाहिए, लिखा हुआ रहना चाहिए, वो भी काले स्याही से। उसके बाद में पीछे में आपको एक छोटा सा मंत्र लिखना है। वह मंत्र बहुत ही आसान है। आप जैसे ही इस मंत्र को लिखिएगा और घर बैठे इसको जलाइएगा, आप इधर जलाइएगा, वहाँ पे आपका प्यार आपके लिए तड़पेगा, बेचैन हो जाएगा आपके लिए और आपको चाहने लगेगा, आपसे प्यार करने लगेगा। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि vashikaran से हम पीछा छुड़ाएं, vashikaran का काट बताइए। बहुत सारे ऐसे लोग सवाल करते हैं, गुरुजी हमें vashikaran का काट बताइए। मेरे प्यार पर भक्तों, वो भी मैं इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। उसके पहले मैं बता दूं कि यह vashikaran टोटका स्त्री और पुरुष दोनों कोई के लिए है। पल भर में कोई भी स्त्री किसी पुरुष को दीवाना बना सकती है और कोई भी पुरुष किसी स्त्री को, किसी लड़की को प्यार में दीवानी बना सकता है। कैसे करना है ध्यान से देखिएगा। जैसे ही इसमें नाम हो जाएगा, प्यार का नाम, लड़की का नाम, यहाँ पे ओम, यहाँ पे ओम, पीछे में पलट करके इस मंत्र को लिखिएगा। मंत्र को ध्यान से सुनिएगा। मंत्र इस प्रकार से है। उसके पहले मंत्र को लिखने से पहले आपको क्या करना है, इस प्रकार से एक बारह सा आपको घेर देना है, ठीक है ना, ताकि ये जो मंत्र है, मंत्र की शक्तियां है इसके अंदर रहे और ये काम करना शुरू कर दे, काम दिखाना, असर दिखाना शुरू कर दें। सबसे पहले में आपको क्या करना है, ऊपर में लिखना है ओम, ठीक है ना, ऊपर में लिखना है ओम। ओम लिखने के बाद में आपको लिखना है, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, का मा क्या लिखना है? कमाख्या। ध्यान से देखिएगा, एक एक शब्द हम आप सभी को बता देते हैं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। ओम है कामाख्या, आधा खा है या है कमाख्या। गलत मत लिखिएगा वरना गलती से गलत हो जाएगा, काम नहीं हो पाएगा, ठीक है ना। ओम कमाख्या, यहाँ पे लिखना है देवी, यहाँ पे सर्व मोहिनी, मोहिनी क्या लिखना है? देवी कमाख्या देवी सर्वमोहिनी। क्या लिखना है? सर्वमोहिनी। उसके बाद में आपको लिखना है यहाँ पे इसी लड़की का नाम, जिस लड़की को तड़पाना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, जिस पुरुष को वश में करना चाहते हैं, जिस प्यार को हासिल करना चाहते हैं, उस प्यार का नाम जो आपने यहाँ पे लिखा है, उसी प्यार का नाम, उसी लड़की का नाम आपको फिर से यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मान लीजिए जो भी लड़की का नाम है, यहाँ पे हम लड़की लिख दिए, ठीक है ना, सिर्फ यहाँ पे हम लड़की लिख दिए। यहाँ पे इस प्रकार से लाइन दे देते हैं, यानी कि यहाँ पे आपको अपने प्यार का नाम लिखना है, ठीक है ना। उसके बाद में आपको क्या करना है, ओम कमाख्या देवी सर्वमोहिनी। उसके बाद में अमोकी यानी यहाँ पे होता है, यानी कि प्यार का नाम होता है मम वसम फट स्वाहा। ध्यान से देखिएगा मेरे भक्तों, बस आपका काम हो गया, आप कुछ नहीं करना है। चमत्कार देखिएगा, आप, आपका प्यार आपसे खुद बात करेगा, आपके पास खुद फोन करेगा और खुद आपके आगे पीछे घूमेगा। बस आपको सही तरीके से इस vashikaran टोटका को करना है। मेरे प्यार पर भक्तों, फिर से मंत्र को समझा देते हैं। ओम कामाख्या देवी सर्वमोहिनी, और यहाँ पे प्यार का नाम मम वसम फट स्वाहा, ठीक है ना। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। इस कागज को लेकर के आपको क्या करना है, अपने घर के बीचों बीच आंगन में बैठ जाना है। छत है तो छत पे चले जाइए, या जिस कमरे में आप सोते हैं उस कमरे में बैठ जाइए, यानी कि अकेले कीजिएगा, वहाँ पर डिस्टर्ब करने के लिए कोई ना हो। आपको क्या करना है, इसको जलाना है। क्या करना है, इस कागज़ को जलाना है। जलाते समय आपको क्या करना है, इसी मंत्र का प्रयोग अपने मन में बार-बार करते रहना है और यहाँ पे प्यार का नाम, उस लड़की का नाम बार-बार लेते रहना है और इसको जलाता रहना, ठीक है ना, धीरे-धीरे जलाते रहना है। जैसे ही जलाते रहिएगा, प्यार का नाम, उस लड़की का नाम बार-बार आप लेते रहिएगा अपने मन में। आप इधर vashikaran टोटका कीजिएगा, उधर आपका प्यार जहाँ भी होगा आपके लिए बेचैन हो जाएगा, आपको चाहने लगेगा। ये बहुत ही पावरफुल, शक्तिशाली आजमाया हुआ vashikaran टोटका है, जिससे कि लाखों लोगों का काम हो चुका है। मेरे प्यार पर भक्तों, बस ध्यान देना है कि vashikaran को करते समय कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं। जैसे ही ये जल जाएगा, इसका जो राख बनेगा, इस राख को आप क्या कीजिएगा, ले करके किसी भी बहते हुए पानी में प्यार का नाम लेकर के बहा दीजिएगा, आपका प्यार हमेशा आपके पीछे पड़ा हुआ रहेगा। और यदि आप vashikaran का काट चाहते हैं, vashikaran से पीछा छुड़ाना चाहते हैं, तो आप इसी प्रकार से क्या कीजिएगा, दोबारा कीजिएगा, लेकिन दोबारा इसको जलाने के बाद में इसका जो राख है, इस राख को बहते हुए पानी में नहीं फेंकिएगा, बल्कि किसी चौराहे पे रख करके अपने पैरों से मसल देना है और इस पे थूक देना है प्यार का नाम लेकर। बस vashikaran का काट हो जाएगा, vashikaran से पीछा छूट जाएगा। यदि आपको समझने में जहाँ भी दिक्कत हुआ है हमें बताइएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने बुलाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।